अगर आपके मोबाइल की स्टोरेज जल्दी फुल हो जाती है और मोबाइल आपका हैंग होता है तो इस वीडियो में आपको एक सेटिंग बताऊंगा कि आपका मोबाइल कभी भी हैंग नहीं होगा, आपका आपकी जो मेमोरी है वो कभी भी फुल नहीं होगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल ध्यानी, एक्स आर्मी पर्सन हूँ। मेरे यूट्यूब चैनल TechwithATUL में आपका हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि मोबाइल जब हैंग होता है बार बार और आपका जो इंटरनल स्टोरेज है आपका मोबाइल का वो फुल हो जाता है और उसी वजह से आपका जो मोबाइल हैंग होता है और आप कोई भी सर्च करते हैं तो सर्च का जो रिज़ल्ट आता है आपको उसकी जो लेटेंसी बोलते हैं उसको, वो लेटेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आपके जो सर्च के रिज़ल्ट होते हैं वो बहुत देर देर में आपको आते हैं, आपका नेट स्लो चलता है। तो ये वीडियो क्या सेटिंग है आपको, चलिए मैं आपको व्हाट्सएप के ऊपर ले चलता हूँ और व्हाट्सएप में आपको एक सेटिंग करनी है। तो दोस्तों ये हम व्हाट्सएप के ऊपर यहाँ पे आ चुके हैं। व्हाट्सएप में जैसे आप कोई भी आपका ग्रुप है या इंडिविजुअल कोई भी आपको मैसेज भेजता है तो आप उसको अगर उसको डाउनलोड नहीं भी करते हैं तो वो खुद ही डाउनलोड होके आपके जो आपकी गैलरी है, इंटरनल स्टोरेज है, उसमें सेव हो जाता है। और उससे क्या होता है, धीरे धीरे आपका जो डाटा है, आपका आपका जो इंटरनल स्टोरेज है वो फुल हो जाता है और आपका मोबाइल हैंग होने लगता है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे जैसे आप सपोज किसी भी आपका ग्रुप है या इंडिविजुअल कोई भी आपको मैसेज भेजे और आपके गैलरी में सेव ना हो, उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे जो जिस नंबर पे आपने सेटिंग करनी है उसके आई आइकॉन पे क्लिक करें। तो यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे आइकॉन पे क्लिक करा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट साइड में आपका आई का बटन है यहाँ पे, ठीक है। ये राइट साइड में जैसे यहाँ पे आई का बटन दिखाई दे रहा है आपको, तो राइट पे आप क्लिक करेंगे, जैसे ही नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। फर्स्ट आपका म्यूट नोटिफिकेशन है, कस्टम नोटिफिकेशन है और मीडिया विजिबिलिटी आपका। तो थर्ड ऑप्शन जो मीडिया विजिबिलिटी है उस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने पे यहाँ पे आपका ऊपर देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है show newly downloaded media from this chat in your phone's gallery. और ये हमेशा ही जब आप इसको देखेंगे तो ये हमेशा डिफ़ॉल्ट में यस रहता है, ठीक है। तो ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं होता और उनका मोबाइल हैंग होता है और इंटरनल स्टोरेज फुल हो जाती है। तो इसको आपने यहाँ पे क्या करना है कि आप थर्ड जो ऑप्शन है यहाँ पे नो का, तो नो पे आप क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि जो भी जो भी ये मैसेज भेजेंगे आपको, तो उससे क्या होगा कि आप जो मैसेज जो भी होगा, गुड मॉर्निंग का, गुड नाइट का, कुछ भी मैसेज हो, वटेवर कुछ भी मैसेज है, तो उसमें जो ये फ़ोन गैलरी में सेव हो जाता है तो वो अभी क्या, इसके बाद क्या होगा, वो आपकी फ़ोन गैलरी में सेव नहीं होगा। जब आप वो इंडिविजुअल पे क्लिक करेंगे और उसके जो चैट है उस चैट को पढ़ेंगे, वो मैसेज को पढ़ेंगे, तभी आप उसको पढ़ सकते हैं, पर वो आपकी गैलरी में सेव नहीं होगा। यहाँ पे नीचे आप राइट साइड में ओके का बटन है, ओके पे क्लिक करें तो ये आपका यहाँ पे सेट हो जाता है। ऐसे ही आपने जितने भी आपके हैं जिससे आपको लगता है कि आपकी गैलरी में सेव नहीं होने चाहिए इनके मैसेज, आप जब देखें तो उस टाइम ही आपको दिखाई देना चाहिए। तो उसके लिए आपने क्या करना है, उतने ही पे सब पे आपने क्या करना है, आई पे बटन पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और मीडिया विजिबिलिटी यहाँ पे लिखा हुआ है, तीसरा ऑप्शन मीडिया विजिबिलिटी। जैसे यहाँ पे तीन ऑप्शन है, म्यूट नोटिफिकेशन, कस्टम नोटिफिकेशन और मीडिया विजिबिलिटी। तो मीडिया विजिबिलिटी पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रहता है क्लिक, जो यस रहता है हमेशा, तो उससे क्या होगा, फ़ोन मेमोरी में आपका जो भी फ़ोटो होगी, इमेज होगी, वहाँ पे सेव हो जाएगी। Good my good morning good night वाली, जिसको आपको कोई भी रिक्वायरमेंट है, कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आपने क्या करना है, नो पे क्लिक करना है और यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पे सेटिंग मीडिया विजिबिलिटी की ऑफ हो जाती है। ऐसे आपने हर एक जो भी आपके यहाँ पे कॉन्टैक्ट लिस्ट में है उसके आइकॉन पे क्लिक करके ये सेटिंग करनी है। तो इससे क्या होगा, इससे आपकी जो मेमोरी है वो फुल नहीं होगी, आपका मोबाइल हैंग नहीं होगा। ठीक है, तो ये सेटिंग आप ज़रूर करें, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसी चीज़ से परेशान रहते हैं और बाद में उनको अपनी जो भी इमेज रहती हैं जिसकी उनकी डॉक्यूमेंट हैं, तो वो डॉक्यूमेंट या इमेज की उनकी ज़रूरत होती है तो वो भी उनको डिलीट करने पड़ते हैं, पूरे ही अपने इंटरनल स्टोरेज को खाली करना पड़ता है। तो ये सेटिंग आप ज़रूर करें अपने मोबाइल में। और अगर ये सेटिंग आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।